तो दोस्तों, टर्की और सीरिया दोनों ही इस समय भूकंप की त्रासदी से जूझ रहे हैं। मैंने कल ही रात को आपको वीडियो बनाकर बताया था कि भारत की तरफ से मदद के लिए अपने सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर विमान भेज दिए हैं, जिसके तहत बताया जा रहा है कि एनडीआरएफ की टीम और साथ ही मेडिकल स्टाफ को भेजा गया है। इसके अतिरिक्त बताया जा रहा है कि भारत टर्की के अंदर 30 से 40 बेड का एक हॉस्पिटल भी बनाने जा रहा है, जिसमें घायलों का इलाज हो सके। और इन सब चीज़ों को देखते हुए टर्की बहुत ज़्यादा शर्मिंदा तो था, लेकिन वो खुश भी बहुत था। टर्की को पता है कि वो लगातार भारत के खिलाफ बयानबाजियां करते जा रहा था। भारत के खिलाफ जितने भी षड्यंत्र किए जा सकते हैं एक दुश्मन देश द्वारा, ठीक उतने ही षड्यंत्र टर्की द्वारा लगातार पिछले कुछ सालों से देखे जा रहे थे। कश्मीर इशू हो तो उसको लेकर पाकिस्तान और चाइना के साथ मिलकर टर्की ने लगभग सभी मंचों का इस्तेमाल करते हुए भारत की घेराबंदी करने की कोशिश की, भारत में आतंकवादी तक भेजने की कोशिश की, भारत के अंदर कई सारी लीगल एक्टिविटीज कराने के लिए कई सारे एनजीओज को फंडिंग तक टर्की द्वारा की गई। इन सब की जानकारियां पहले हम आपको कई बार दे चुके हैं और इस तरह की खबरों से पूरा आप गूगल आपको भरा पड़ा मिलेगा। कहने का मतलब टर्की की तरफ से भारत के लिए बिल्कुल एक दुश्मनी निभाई जा रही थी, लेकिन भारत को देखिए, जैसे ही टर्की परेशान हुआ तो टर्की को सबसे पहले मदद भेजने वाला देश भारत बना और जितनी भी मदद भारत की तरफ से संभव थी भारत ने की और लगातार करते जा रहा है। चलिए, टर्की तो एक बड़ा देश है, पैसे वाला है थोड़ा बहुत, वो इन फ्यूचर किसी न किसी रूप में हमें वापस मिल भी सकता है, लेकिन भारत ने सीरिया को भी नहीं छोड़ा और सीरिया के अंदर भी जितनी मदद की आवश्यकता है भारत लगातार करते जा रहा है। कहने का मतलब मदद को लेकर भारत की तरफ से भेदभाव बिल्कुल भी नहीं किया गया। वही जो वसुधैव कुटुंबकम की हमारी पॉलिसीज हैं उन्हीं को भारत आगे बढ़ा रहा है। इन सबको लेकर टर्की गदगद था और टर्की के एम्बेसडर की तरफ से भारत को धन्यवाद दिया गया। वो जो ट्वीट मैंने आपको बताया था एक बार फिर से देख लीजिए, ये इस समय पूरे भारत में वायरल हो रहा है और न केवल भारत में बल्कि पाकिस्तान में भी ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। इसमें टर्की ने भारत को दोस्त कहकर संबोधित किया है और दोस्त का मीनिंग भी बताया है। और सबसे बड़ी बात जो टर्की के एम्बेसडर द्वारा कही गई कि दोस्त शब्द का इस्तेमाल हिंदी और टर्की दोनों ही भाषाओं में किया जाता है और जो समय पर मदद करे वही असली दोस्त, इस तरह की बात कहकर टर्की ने एक बहुत बड़ा संदेश देने की कोशिश की है जो कि पाकिस्तानियों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। हालांकि भारत ने किसी तरह की वाहवाही लूटने के लिए इस तरह का काम नहीं किया। इवन जब भी दुनिया में किसी भी कोने में कोई भी त्रासदी आए, भारत सबसे पहले वहां पर पहुंचता है मदद लेकर। इसका परिणाम देखा गया कि जिस समय भारत भी जूझ रहा था परेशानियों से, कोविड पेंडेमिक की सेकेंड वेव से, उस समय पूरी दुनिया भारत के बचाव में आ गई थी। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर पाकिस्तान ने दो बड़ी गलतियां कर दी। एक तो ये कि भारत जिस मदद को टर्की तक भेज रहा था उसके लिए पाकिस्तान ने अपना एयर स्पेस नहीं खोला और भारत को मजबूरन घुमा फिराकर फ्लाइट को टर्की तक भेजना पड़ा। अगर पाकिस्तान अपने एयर स्पेस का इस्तेमाल भारत को करने देता तो शायद हमारी मदद समय से भी पहले टर्की तक पहुंच जाती और वहां पर जरूरतमंदों का उपचार हो सकता, रेस्क्यू काम बड़ी तेजी से किए जा सकते थे। लेकिन पाकिस्तान ने अपना एयर स्पेस नहीं खोला, जबकि हम जानते हैं कि भारत टर्की उसके सबसे परम मित्र की मदद करने के लिए वहां पर जा रहा था और इसमें भारत का अपना कोई भी स्वार्थ नहीं छुपा था। इसके बावजूद पाकिस्तान ने अपनी एयर स्पेस नहीं दी। इसके अतिरिक्त खबरें निकल कर आती है कि पाकिस्तान ने भी कुछ हद तक मदद के लिए अपनी टीम वगैरह टर्की भेजी है। इसके अलावा टर्की का हालचाल लेने के लिए, उन्हें सांत्वना देने के लिए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ खुद टर्की की यात्रा पर जा रहे हैं। जी हाँ, अब आप सोचिए कि ऐसी परिस्थिति में एक राष्ट्रीय अध्यक्ष के द्वारा मदद भेजना ज़्यादा ज़रूरी है या खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष के वहाँ पहुँच जाना ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी देश का राष्ट्रीय अध्यक्ष जब आपके देश में आता है तो उसके स्वागत सम्मान के लिए कई ज़रूरी प्रोटोकॉल आपको पूरे करने होते हैं और सबसे बड़ी समस्या आती है सिक्योरिटीज़ को लेकर। किसी भी राष्ट्र अध्यक्ष के लिए आपको स्पेशली कई सारी लेयर्स की सिक्योरिटी अरेंज करनी होती है जो कि इमीडिएटली नहीं हो पाती। जबकि इस समय हम लोग देख पा रहे हैं कि टर्की के अंदर माहौल काफ़ी ख़राब है, वहाँ पर जितनी भी सुरक्षा टीमें हैं वो रेस्क्यू कामों में लगी हुई है। अब आप ही बताइए कि वहाँ के सिक्योरिटी फोर्सेस रेस्क्यू कामों को पहले प्राथमिकता दे या फिर शहबाज शरीफ की यात्रा को लेकर उसके लिए अरेंजमेंट करे। ऑब्वियसली रेस्क्यू काम ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को पता नहीं क्या सूझा और खुद सांत्वना देने के नाम पर टर्की जाने का डिसीजन ले लिया। सारी तैयारियां कंप्लीट थी, लेकिन इसी बीच टर्की की तरफ से खबर निकल कर आती है और टर्की की तरफ से कहा जाता है कि भैया जो आपने आने की तैयारी कर रखी है उसे यहीं पर रोक दीजिए, आप टर्की मत आइए, किसी भी तरह की कोई अनिवार्यता आपकी यहाँ आने की नहीं है। जी हाँ, टर्की की गवर्नमेंट की तरफ से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की एंट्री फिलहाल रोक दी गई है और उनसे कहा गया है कि इस यात्रा को आप पोस्टपोन करिए और किसी ऐसे समय में टर्की आइए जब ये सारी चीज़ें शांत हो जाए और सारा मामला काबू में आ जाए, क्योंकि इस समय सबसे बड़ी प्राथमिकता उनकी वहाँ पर फंसे लोगों को रेस्क्यू करना है और घायलों का इलाज करना है। उसके बाद दूसरी प्राथमिकता आपसे मिलने की हो सकती है। अब इस तरह की खबरें आने के बाद में सोशल मीडिया पर एक नई जंग सी छिड़ गई है। आप ट्विटर पर जाकर देखिए, हर जगह लगभग इसी खबर की चर्चाएं की जा रही है कि क्या टर्की एकदम से अपना स्टांस चेंज कर चुका है और वो पाकिस्तान के पक्ष से भारत के पक्ष में आ चुका है, क्योंकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की यात्रा को इस तरह से कैंसिल करवा देना और वो भी बिल्कुल लास्ट मिनट पर कहीं ना कहीं संदेह उत्पन्न करता है। और क्या यहाँ पर टर्की का हृदय परिवर्तन हो रहा है, क्योंकि भारत के खिलाफ जिस तरह की गतिविधियां टर्की द्वारा लगातार की जा रही थी उसके बावजूद भारत का इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिलना कि भारत की पूरी कैबिनेट इस मामले को लेकर चर्चा करे कि टर्की को कब कहाँ किस चीज़ की मदद की ज़रूरत है और किस तरह से हम लोग उसकी मदद करेंगे, इन सब चीज़ों को लेकर प्लानिंग की जा रही है। खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी इसमें इन्वॉल्व हुए हैं और लगातार टर्की की मदद के लिए विमान भेजे जा रहे हैं। तो क्या इन सब चीज़ों को देखते हुए टर्की को अपराध बोध हुआ है और टर्की का क्या हृदय परिवर्तन हुआ है जो वो भारत के लिए इतनी अच्छी बात कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की यात्रा को कैंसिल करवा रहा है। हालांकि जो कुछ भी हो, भारत वही कर रहा है इस समय जो भारत का इस समय कर्तव्य बनता है। बाकी इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या मानना है, इस पूरी न्यूज़ पर आपका ओपिनियन मैं ज़रूर जानना चाहूँगा। जय हिंद।